बगर का गांव जिला उन्नाव में लड़कों का एक स्कूल सन 1951 से चल रहा था। उसी में लड़कियां भी पढ़ती थी। गांव के लोगों ने श्री देव कामता दीक्षित से आग्रह किया कि लड़कियों के लिए एक अलग स्कूल होना चाहिए। आपने उनकी बात मान ली और 3 दिसंबर 1960 के दिन लड़कियों के स्कूल का उद्घाटन कराने का विचार किया। दीक्षित जी ने महाराज से निवेदन किया कि वे इस कार्य को अपने कर कमलों से कर सबको कृतार्थ करें। बाबा ने स्वयं न कर इस कार्य को अपने परम भक्त श्री केहर सिंह द्वारा, जो उस समय उत्तर प्रदेश शिक्षा विभाग के सचिव थे, करवाना चाहा। उन्होंने सिंह साहब को इसके लिए लखनऊ से फोन द्वारा बुलाया। कुछ राजकीय विशेष कार्यवश सिंह साहब अपनी उपस्थिति उस दिन लखनऊ में आवश्यक समझ रहे थे, पर वे बाबा का आदेश टाल भी नहीं सकते थे। आप कार द्वारा उन्नाव को चल दिए। उधर दीक्षित जी के साथ बाबा ने भी कानपुर से उन्नाव को प्रस्थान किया। उन्नाव में रेल के क्रॉसिंग के पास बाबा ने अपनी गाड़ी रुकवा दी और बाहर बैठकर वहीं सिंह जी की प्रतीक्षा करने लगे। थोड़े ही समय में सिंह साहब भी वहां आ पहुंचे और बाबा के चरणों में नतमस्तक हुए। यहां से सब लोग वगर का आए। इस अवसर पर यहां उपस्थित सभी गांव के लोग बाबा के दर्शन से प्रसन्न हुए। बाबा के आदेश से सिंह साहब ने लड़कियों के स्कूल का उद्घाटन किया। तदुपरांत भोजन और ग्रुप फोटोग्राफ का आयोजन किया गया। सिंह साहब इस फोटोग्राफ में उपस्थित होना नहीं चाहते थे क्योंकि यह लखनऊ से उनकी अनुपस्थिति का प्रमाण हो सकता था, पर दादा का आदेश हुआ और उन्हें मानना ही पड़ा। स्वयं बाबा उनकी गुप्त चिंता को समझ रहे थे। दूसरे दिन जब कानपुर से फोटो बनकर आई तो सभी को ये देखकर आश्चर्य हुआ कि मध्य में बैठे सिंह साहब की आकृति इस प्रकार धुंधली थी कि उनकी पहचान नहीं हो सकती थी, जबकि अन्य सभी लोगों की छवियां स्पष्ट थीं। ये बाबा की महिमा थी कि उन्होंने अपने आज्ञाकारी भक्त की सारी चिंता निर्मूल कर दी।